फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे एकदम चटपटे स्पाइसी moong ki dal ke mangode. जी हाँ दोस्तों, बहुत ही टेस्टी लगते हैं और बहुत ही खाने में इतने स्पाइसी लगते हैं। तो चलिए दोस्तों, आज मैं आपको बहुत ही हेल्दी मूंग की दाल के mangode बनाना सिखाऊंगी। तो देरी न करके फटाफट से अपना वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो hello everyone, welcome back to my channel kunj ki rasoi. तो दोस्तों, बनाते हैं एकदम स्पाइसी चटपटे मूंग की दाल के mangode. सो दोस्तों, मूंग की दाल के mangode बनाने के लिए यहाँ पे मैंने एक कटोरी भरकर ले ली है मूंग की दाल और ये छिक्कल वाली है। तो गाइज इससे ना बहुत ही टेस्टी बनते हैं mangode. तो गाइज इसको ना अब हम ओवरनाइट के लिए भिगोने रखेंगे ताकि ये अच्छे से दाल फूल जाए। तो चलिए दोस्तों, मैं इसको अच्छे से भिगोने रख देती हूँ। सो फ्रेंड्स, दाल अच्छे से भीग चुकी है और मैंने ना इसको अच्छे से वॉश करके दाल को और इसको ना अच्छे से पीस लिया था मिक्सी जार में। तो मैं आपको शूट करना भूल गई थी। तो चलिए दोस्तों, मैं भी हाथ से दिखा देती हूँ आपको। ये देखिए गाइस, हमें एकदम से फाइन पेस्ट नहीं बनाना है, थोड़ा सा दरदरा हमें रखना है। तो चलिए दोस्तों, हमारा ये पेस्ट बनकर तैयार हो चुका है मूंग की दाल का। अब हम कर लेते हैं दूसरी तैयारी। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे आठ से दस मैंने प्याज कट करके रखी है लंबे साइज़ में। आपका जैसा मन हो आप वैसा कट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, इसमें से मैंने आधा पेस्ट निकाल लिया है और आधा पेस्ट इसमें रख लिया है। अब यहाँ पे हम कुछ मसाले ऐड करेंगे। तो यहाँ पे एक पिंच करके हम डाल देंगे हींग और एक चम्मच डाल देंगे भर के हम लाल मिर्ची पाउडर। इससे ना बहुत ही स्पाइसी बनेंगे हमारे mangode. तो फ्रेंड्स, यहाँ पे हमने डाल दिया। अब क्या करेंगे, हम थोड़ी सी डाल देंगे प्याज। जैसा आप प्याज खाते हो जितनी भी, आप उसके हिसाब से इसमें डाल सकते हैं। और फ्रेंड्स, अब यहाँ पे प्याज मिल चुकी है। तो अब यहाँ पे हमने डाल दिया स्वाद अनुसार नमक। जैसा आप नमक खाओ आप वैसे भी डाल सकते हैं। और चार से पाँच मैंने हरी मिर्ची बारीक साइज में कट कर ली थी, वो भी मैंने इसमें डाल दिया। थोड़ा सा मैंने हरा धनिया भी कट करके डाल दिया। तो फ्रेंड्स, सारी चीज़ें मैंने इसमें डाल दी है। अब हम क्या करेंगे, इसको फटाफट से अपने हाथों की मदद से इसको मिक्स कर लेंगे सारी चीज़ों को। तो आप देख सकते हैं जिस तरीके से मैं कर रही हूँ आपको वैसे ही कर लेना है। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने बहुत ही अच्छे से पेस्ट बनाकर तैयार कर लिया है। तो चलिए दोस्तों, इसको हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे। तो उसके लिए चलते हैं अपनी गैस की तरफ। सो फ्रेंड्स, गैस पर कढ़ाई रख दी, फ्लेम को ऑन कर दिया और कढ़ाई में हमने सरसों का तेल डाल दिया है। तो चलिए दोस्तों, इसको अच्छे से हम तेल को गर्म होने देते हैं। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छे से हमारा तेल गर्म हो चुका है। तो चलिए दोस्तों, अब हम क्या करेंगे, हम जैसे हम आलू की पकौड़ी बनाते हैं ना बेसन की, उसी तरीके से हम इसमें डाल देंगे। आप देख सकते हैं। तो फटाफट फटाफट से मैं इसमें डाल दूंगी। तो तेल काफ़ी है तो इसमें हम बहुत सारी पकौड़ियाँ तोड़ कर डाल देंगे। ये देखिए दोस्तों, तो गाइज आप इस तरीके से बनाएंगे ना तो बहुत ही स्पाइसी चटपटी बनती है। एक बार ट्राई ज़रूर करना, बहुत ही टेस्टी लगते हैं भाई। तो भाई मुझे तो पर्सनली बताऊँ गाइस, मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आई। तो एक बार आप अपने घर में भी ट्राई करना। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं बातों ही बातों में मेरी सारी पकौड़ियाँ कढ़ाई में मैंने डाल दी हैं। तो चलिए दोस्तों, मैं एक तरफ से इनको अच्छे से फ्राई कर लेती हूँ, फिर मैं इसको अच्छे से चेक कर लूँगी। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं नीचे से बहुत ही अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। तो मैं इसको उलट पलट करके सेक लूँगी। तो आपको एक बात का ध्यान रखना, लो टू मीडियम को इसको अच्छे से फ्राई करना, नहीं तो अंदर से ये कच्ची रह जाएंगी। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छे से हमारे ये mangode अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। ये देखिए दोस्तों, तो चलिए मैं फिर से उलट पलट कर लेती हूँ। तो फ्रेंड्स, बहुत अच्छे से हमारे ये mangode फ्राई हो चुके हैं। तो चलिए दोस्तों, अब मैं इसको तेल निचोड़ते हुए इनको निकाल लूँगी। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं हमारे एकदम से स्पाइसी चटपटे mangode बनकर तैयार हो चुके हैं। तो चलिए दोस्तों, अब हम इनकी कर लेते हैं प्लेटिंग। सो फ्रेंड्स, गर्मा गर्म हमारे मूंग की दाल के स्पाइसी एकदम चटपटे mangode बनकर तैयार हो चुके हैं। और भाई साथ में mangode हो और हरे धनिया की चटनी हो, मज़ा आ जाता है।
और मैं गाइस आपको पास से भी दिखा देती हूँ कितने अच्छे लग रहे हैं ना देखने में, और मैं तोड़ के भी दिखा देती हूँ। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं बहुत ही सॉफ्ट बने हैं और अंदर से भी अच्छे से ये सिक चुके हैं, फ्राई हो चुके हैं। तो चलिए दोस्तों मेरे से तो रुका नहीं जा रहा, तो भाई मैं तो हरे धनिया की चटनी से लगा के और खा के इंजॉय करूँगी। गाइस आप भी खा लीजिए। तो चलिए मैं भी खा लेती हूँ। गाइस मज़ा आ गया सच में, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बने हैं। तो गाइस आप भी इसी तरीके से अपने घर में बनाकर खा सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगते हैं। भाई ठंड का मौसम है ना, तो ये मूंग की दाल के हेल्दी मंगौड़े बनाकर जरूर खाइएगा गाइस, बहुत ही टेस्टी लगते हैं। अच्छा दोस्तों बच्चे बिल्कुल भी पसंद नहीं करते हैं मूंग की दाल, तो आप ना इस तरीके से बच्चों को बनाकर खिलाएंगे ना तो बच्चे भी बहुत ही ज़्यादा पसंद करेंगे। बच्चों को बनाएंगे ना थोड़ा तीखापन इसमें कम करना है तो उससे ना बहुत ही अच्छे से खा लेंगे आपके बच्चे। तो फ्रेंड्स इसको ना बड़े भी बहुत ज़्यादा पसंद करें, बड़े बच्चे सबको पसंद आती है। घर आए मेहमान को भी इस तरीके से ये नया नाश्ता बनाकर खिला सकते हैं मूंग की दाल का। तो गाइस बहुत ही अच्छा लगता है, तो एक बार ट्राई ज़रूर करना। मैं पर्सनली बता रही हूँ गाइस, जब मैं अपनी तरफ से तारीफ़ नहीं कर रही हूँ, आप खुद बनाकर खाएंगे ना तब आपको पता चलेगा कि कितना टेस्टी नाश्ता होता है ये मूंग की दाल का। तो फ्रेंड्स आज की हमारी ये मूंग की दाल के मंगोड़े आपको कैसे लगे, अच्छे लगे हो तो प्लीज़ गाइस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना और भाई भर भर के लाइक कर देना, बिल्कुल भी कंजूसी मत करना। और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना कि ये मूंग की दाल के मंगोड़े आपको कैसे लगे। फ्रेंड्स ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना वीडियो को, ताकि बाकी लोग भी अपने घर में बनाकर खा सकें और इन्जॉय कर सकें। फुल वॉच करने के लिए वीडियो दिल से thank you so much. बड़े हो तो आशीर्वाद दें, ढेर सारा प्यार दें। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ न्यू रेसिपी के साथ। Bye bye, take care, love you.